Hello kids, welcome to Education Hub, myself Navjeet kaur. आज हम करेंगे क्लास थर्ड में नंबर्स पैटर्न के बारे में। number patterns होता क्या है? इसमें हमें एक सीक्वेंस दिया होता है जिसमें हमें आगे उस पैटर्न को ही जारी रखना होता है। Okay students, first of all इसको करने से पहले हमें सबसे पहले ये देखना है कि वो नंबर जो सीरीज हमें दी होगी वो इंक्रीजिंग में है या फिर डिक्रीजिंग में, मतलब नंबर्स क्या है, इंक्रीजिंग में है या डिक्रीजिंग में। जैसे फर्स्ट सम में हमें दिया हुआ है 72, 78 और फिर 84। तो ये कौन सा सीक्वेंस है, डिक्रीजिंग में ही आ रहा है या फिर इंक्रीजिंग में जा रहा है? तो 72 के बाद 78 आता है ना, बाद में आता है, तो it mean ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में जा रहा है। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये देखना होता है कि इंक्रीजिंग ऑर्डर है या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर। अब इसमें हमें क्या पता चल गया कि इसमें इंक्रीजिंग ऑर्डर है। सेकंड पॉइंट पे हमने क्या देखना है कि इन दो नंबर्स में डिफरेंस कितने का है। तो डिफरेंस देखने के लिए हम क्या करेंगे, जो बड़ा डिजिट नंबर है उसमें से हम छोटे नंबर्स को सब्ट्रैक्ट करके देखेंगे। तो 78 में से जब 72 हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 6। It mean दोनों में कितने नंबर्स का डिफरेंट है, 6 नंबर का डिफरेंस है। अब नेक्स्ट में देखेंगे हम 84 और 78 में कितने का डिफरेंस है, सब्ट्रैक्ट करके हमें पता चल जाएगा कितने का डिफरेंस है, 6 का। तो नीचे 6 6 का डिफरेंस आ रहा है। तो जब हमें नेक्स्ट डिजिट 84 से नेक्स्ट डिजिट पता करनी है तो हम क्या कर देंगे, इसमें ऐड कर देंगे 6। तो क्या आ जाएगा हमारा 90। 84 में जब हम 6 ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 90। ओके, अब क्या करेंगे, फिर 6 ऐड करेंगे, इसमें 90 में 6 ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 96। ओके, नेक्स्ट नंबर पता करना है तो हम क्या करेंगे, 6 इसमें क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 102। तो ये हमारा जो है वो पैटर्न कंप्लीट हो जाता है। 72 में 6 ऐड करेंगे तो क्या आया हमारे पास, 78। 78 ऐड 6 किया हमने 84। अब हमें नेक्स्ट डिजिट पता करनी थी तो 84 में 6 क्या कर दिए हमने, ऐड कर दिए 90। 96, 90 में 6 ऐड किए 96। अब 96 में 6 ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 102। ये तो था हमारा इंक्रीजिंग ऑर्डर। ओके, अब सेकंड क्वेश्चन में देखते हैं हमें क्या दिया हुआ है। 120, उसके बाद है 114 और उसके बाद क्या दिया हुआ है हमने 108। तो ये इंक्रीजिंग ऑर्डर है या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर, सबसे पहले हमने ये देखना है। तो ये तो क्या हो रहा है, डिक्रीज जो हो रहा है ना, 120 से पहले आ जाता है 114 और 114 से पहले क्या आ जाता है 108। मतलब ये कौन सा ऑर्डर चल रहा है, डिक्रीजिंग ऑर्डर। तो अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, इन दोनों में डिफरेंस देखेंगे। तो कितने का डिफरेंस है इसमें, 6 का। कितने का डिफरेंस है इसमें, 6 का। बट 6 क्या हुए इसमें, सब्ट्रैक्ट हुए हैं। यहाँ पे 6 क्या किए थे हमने, ऐड किए थे। दोनों में फर्क समझ में आया ना, डिफरेंस, कि इसमें हमने 6 ऐड किए थे तो हमारा इंक्रीजिंग ऑर्डर बना था। अब हमें इसमें क्या करना है, 6 सब्ट्रैक्ट करने हैं तो हमारा क्या बन जाएगा, डिक्रीजिंग ऑर्डर। अब इन दोनों में भी डिफरेंस देखेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, 6 का डिफरेंस है ना, 114 में से 108 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आ जाएगा, मतलब 6 का डिफरेंट आ जाएगा हमारे पास डिफरेंस। अब हम 108 में से क्या सब्ट्रैक्ट कर देंगे, 6 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, 102। अब 102 में से क्या करोगे, 6 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, 96। यही आएगा। 102 में से जब हम 6 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 96, और 96 में से जब 6 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 90। अंडरस्टूड? नेक्स्ट क्वेश्चन में हम देखते हैं क्या दिया है हमें, 81, 90, 99। तो इन दोनों में क्या है, सबसे पहले कौन से ऑर्डर में जा रहा है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में। और डिफरेंस कितने का है इसमें, कितने ऐड हुए, इंक्रीजिंग में है तो इसमें ऐड होगा। तो इन दोनों का डिफरेंस कितना है, मतलब 81 में हमने 9 ऐड किए तो 90, 90 में 9 ऐड करेंगे तो 99। अब हमें 99 में ही क्या करना है, 9 को ऐड करना है, तो हमारे पास क्या आएगा, 108। ओके, अब 108 में 9 ऐड करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, 117। और 117 में जब 9 ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, 126। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 552, उसके बाद है 560 और नेक्स्ट टू प्लेसेस पे हमें फिलअप दिए हुए हैं, ये हमने निकालने हैं। तो कैसे निकालेंगे? इंक्रीजिंग ऑर्डर है, 52 के बाद क्या आ रहा है? 56, तो हम क्या करेंगे, ऐड होगा इसमें, कितने ऐड हैं देखिए 8, इसमें कितने ऐड ऐड किए हुए हैं 8। कैसे पता चलेगा हमें? 560 में से जब हम 552 सब्ट्रैक्ट करके देख लेंगे तो क्या हो जाएगा हमारे पास 8 आएगा। ओके, तो 8 ऐड करने पे हमें ये मिला, तो इसको 560 में जब 8 ऐड करेंगे तो हमारे पास 568, और 568 में जब 8 ऐड करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास 576। क्या आएगा हमारे पास 576। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है 845। नेक्स्ट डिजिट है हमारे पास 850 और उससे नेक्स्ट टू डिजिट जो है हमें निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे? डिफरेंस देखेंगे, 45 और 50 में कितने का डिफरेंस होगा? 5 का ना, मतलब 45 में 5 ऐड कर देंगे तो 50 आ जाएगा। 845 में 5 ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा 850। अब इसमें भी 5 ऐड करेंगे 855, और अब इस डिजिट को निकालने के लिए हम इसमें 5 ऐड दोबारा करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास 860। ओके स्टूडेंट्स, I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि नंबर पैटर्न हम कैसे निकालते हैं। Thank you.